यक्ति को अत्यधिक इमानदार नहीं बनना चाहिए सीधे पेड को पहले काटा जाता है और इमानदार लोगों को पहले बिगारा जाता है दुनिया की सबसे बड़ी शक्ति, एक युवा और महिला की सुन्दरता है कोई काम शुरू करने से पहले, हमेशा खुद से तीन सवाल पूछे मैं यह क्यों कर रहा हूँ? परिणाम क्या हो सकता है? और क्या मैं सफल हो पाऊंगा? इन सवालों के लिए गहराई से सोचें और यदि आपको इन के लिए संतोश जनक उत्तर मिलते हैं, तो आगे बढ़े फूलों की सुगंध केवल हवा की दिशा में ही फैलती हैं, लेकिन एक व्यक्ती की भलाईयों का प्रचार प्रसार सभी दिशाओं में होता हैं, जो व्यक्ती अपने परिवार के प्रती अत्यधिक आ सकते हैं, वह भय और दुख का अनुभव करता हैं, क्योंकि सभी दुखों की जड़ आ सकती हैं, खुश रहने के लिए आ सकती को त्यागना चाहिए, एक व्यक्ती अपने खूद के मन के प्रयासों के माध्यम से उठ सकता है, मन स्वयं का मित्र भी है, और शत्रु भी, यक्ती अपने कर्म से बड़ा होता है, जन्म से नहीं, जब आप कुछ काम करना शुरू करते हैं, तो हार का भय न रखें, और उसे छोड़े भी नहीं, जो लोग सच्चाई से काम करते हैं, वे सबसे खुश होते हैं, यदि कोई साप विशाक्त नहीं है, तो भी उसे ऐसा दिखावा करना चाहिए कि वह विशाक्त है, सबसे बड़ा गुरू मंत्र, किसी के साथ अपने रहसियों को कभी साझा न करें, यहाँ आपको नश्ट कर देगा, हर दोस्ती के पीछे कुछ स्वार्थ होता है, स्वार्थ के बिना कोई भी दोस्ती नहीं होती, यह एक कड़ा सत्य है, आगे बढ़ने का रहस्य है, शुरुवात करना, जैसे ही भय आसपास आता है, उस पर हमला करें, और उसे नश्ट करें, व्यक्ति को अपनी क्षम्ता के अनुसार पैसा बचाना चाहिए, जितनी क्षम्ता हो, उतना ही अधिक पैसा बचाना चाहिए, व्यक्ति को बहुत बात्चीत नहीं करनी चाहिए, लेकिन जब आवश्यक हो, तब बोलना चाहिए, नरम भाशा में बात्चीत करनी चाहिए, और इस प्रकार दूसरों के दिलों को जीतना चाहिए, एक व्यक्ति अकेला जन्म लेता है, और अकेला मरता है, और उसे अपने कर्म के अच्छे और बुरे परिनाम अकेले ही भुगतने होते हैं, और वह अकेला ही नर्ग या परमधाम की ओर जाता है, लड़की का ब्याह अच्छे खांदान में करना चाहिए, पुत्र को अच्छी शिक्षा देनी चाहिए, शत्रो को आपत्ती और कश्टों में डालना चाहिए, एवँ मित्रों को धर्म कर्म में लगाना चाहिए, एक दुर्जन और एक सर्प में यह अंतर है, कि साप तभी डंख मारेगा जब उसकी जान को खत्रा हो, लेकिन दुर्जन पगपग पर हानी पहुचाने की कोशिश करेगा, राजा अपने आसपास अच्छे कुल के लोगों को इसलिए रखते हैं, क्योंकि ऐसे लोग ना आरंध में, ना बीच में और ना ही अन्त में साथ छोड़ कर जाते हैं, एक अशिक्षित आदमी का जीवन एक पुटे की पूँच की तरह बेकार है, जो न तो अपने पिछवाडे को ढगता है, और नहीं कीडो के काटने से बचाता है,